की एक समीक्षा भी होनी है। आज दिन की ट्रेड के बाद इंडेक्स मेंटेनेंस सब कमेटी की बैठक है और एक्सपेक्टेशन है कि UPL को निकाल कर शायद Shriram Finance को लाया जाए, लेकिन विवेक से जान लेते हैं कि क्या एक्सपेक्ट करें। Vivek, good afternoon.
Well good afternoon. Actually सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं कल के ट्रेडिंग से कि कल क्या हुआ। यस्टरडे हमने काफ़ी डिस्कस किया, काफ़ी चर्चा किया कि Shriram Finance all of a sudden इतना वॉलेटाइल क्यों हुआ। कल इंट्राडे ऑलमोस्ट 10% गिरा था, एक उसके बाद एक रिकवरी आया था। कल क्या हुआ था, कल एक सिंपल फैक्ट हुआ था कि एनएसई का जो इंडेक्स कमेटी है उन्होंने एक सर्कुलर निकाला था जहाँ पे उन्होंने बोला था कि नॉन एफएनओ स्टॉक्स आ सकते हैं इन Nifty सेक्टोरल इंडेक्सेस। इसका मतलब ये है कि Nifty पीएसयू बैंक इंडेक्स या कोई अदर इंडेक्स जो एफएनओ ट्रेडेड नहीं है उसमें नॉन एफएनओ स्टॉक्स आ सकते हैं। लोगों ने इसका ये समझ लिया कि शायद हो सकता है कि श्रीराम फिन से आगे जो दो कंपनी है जिसका मार्केट कैप श्रीराम फिन से ज़्यादा है, दो company Zomato as well as DMart, जो बिकॉज वो एफएनओ में नहीं है, वो इन द रेस नहीं है Nifty 50 में आने के लिए। तो कल लोगों का ये गलत अंडरस्टैंडिंग के वजह से श्रीराम फिन में बहुत वॉलेटिलिटी हुआ। हमने काफ़ी रीच आउट किया था, काफ़ी मीडिया वालों ने रीच आउट किया था एनएसई को, और एनएसई ने कल शाम को बोला क्लियरली दैट टुडे आज मार्केट क्लोज के बाद एक मीटिंग होगा जहां पे एनएसई इंडेक्स कमेटी जिसे कहते हैं वो डिसाइड करेगा। एनएसई के कई सारे इंडेक्सेस है, सब इंडेक्स में क्या चेंजेस होंगे, बाय एनुअल होता है, क्या चेंजेस होंगे, और सबसे ज़्यादा हम जो ट्रैक कर रहे हैं वो है Nifty 50। बिकॉज हम क्यों ट्रैक करें Nifty 50, like you said Shriram Fin अंदर आई आ सकती है और UPL बाहर जा सकती है। ये हम इसके लिए ट्रैक करते हैं बिकॉज जो भी ईटीएफ्स है, all of the Nifty ETF funds, उन्हें ट्रैक करना होता है और उन्हें सेम मूव्स करना होता है which the Nifty index manager does. उसके वजह से श्रीराम फिन में काफ़ी पॉजिटिविटी थी कि अगर ये स्टॉक आएगा तो एक तो बाइंग भी आएगा, लिक्विडिटी भी बढ़ेगा और एनालिस्ट कवरेज भी बढ़ेगा। इसके कारण Shriram Fin was in the focus and आज शाम को हमें क्लियरली पता चलेगा कि Nifty 50 में Entry कौन होगा, एग्जिट कौन होगा। चांसेस हाई है श्रीराम फिन को आने के लिए।
लेकिन चांसेस जोमैटो और डीमार्ट के भी हैं। डीमार्ट ऑफ कोर्स बहुत सालों से विवेक उसकी बातचीत हो रही है, मार्केट कैप देखिए अभी तक ये Nifty का हिस्सा क्यों नहीं बना है, वो तो वायदे में भी नहीं आया। लेकिन जोमैटो को लोकल को लेकर लोगों में जो ऑप्टिमिज्म आया है, ये तो कहीं की चीज कहीं लेकर जा रहे हैं, चांसेस है या नहीं?
अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है और ये you know सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यही है कि अगर Nifty और NSE index sub committee decides कि हम नॉन एफएनओ स्टॉक में इंडेक्स के अंदर ला सकते हैं, बट टुडे ऑल्सो आज सुबह भी मैंने देखा, रूल्स देखा, फिर से देखा, आपसे सुबह भी बात हुआ था कि ये आ सकता है कि नहीं। रूल्स काफ़ी क्लियर है बिकॉज जो अंडरलाइंग Nifty है, अंडरलाइंग bank nifty है, वो सब एफएनओ में ट्रेडेड है। तो जितने भी अंडरलाइंग स्टॉक्स है, तो Nifty के हर स्टॉक एफएनओ में रहना जरूरी है बिकॉज Nifty इटसेल्फ फ्यूचर में है। तो इसके कारण अनलाइकली है unless you know there is some rule change that comes today और अनलेस यू नो बहुत स्पेकुलेशन की बात है तो हम स्पेकुलेट नहीं करेंगे अभी के लिए। तो इतना हमें समझना चाहिए कि if the stock is in F&O फिर ही वो Nifty 50 में आएगा। बट टुडे आज शाम को हमें कंप्लीट यू नो सफाई मिल जाएगी।
बिल्कुल, इसमें लेकिन मैं एक चीज़ वैसे विवेक क्लियर कर देता हूँ, एवेन्यू सुपरमार्ट अभी के लिए रेस में नहीं है क्योंकि फ्री फ्लोट मार्केट कैप लेते हैं, खाली मार्केट कैप नहीं, और फ्री फ्लोट मार्केट कैप काफ़ी कम है डी मार्ट का, क्योंकि ज़्यादा इतना स्टेक प्रमोटर साहब के पास खुद है इसके लिए।
करेक्ट,
आ, और जोमेटो का फ्री फ्लोट इन तीनों कंपनियों में सबसे ज़्यादा है, 98,000 करोड़ का वहाँ पर फ्री फ्लोट मार्केट कैप है।
सबसे ज़्यादा।
आ, लेकिन खैर इवेंचुअली तो जोमेटो भी आएगा इंडेक्स में, ये भी आएगा आपका एवेन्यू सुपरमार्ट भी आएगा और श्रीराम भी आएगा। इवेंचुअली तो तीनों आएंगे, इंडेक्स चेंज ही इसी तरीके से होता रहता है, तो ये तो आना है, उसके बाद पिडिलाइट को भी आना है, आ, तो ये सब तो खैर चलता रहेगा। लेकिन नियर टर्म में खैर क्लियरली आज वैसे थोड़ा सा ग्रीनरी है Shriram Finance में, लेकिन देख लेते हैं एक बार। वैसे हर कोई अगर एक चीज़ एक्सपेक्ट कर रहा है ना, तो आप ये सोचिए कि कल मार्केट क्या करेगा। अगर आ भी गया, अगर आ भी गया तो भी हर कोई एक्सपेक्ट कर रहा है कि Shriram Finance आ जाएगा। मेरे ख्याल से मार्केट आज ही रैली कर देगा, जो आज मार्केट दिखा भी रहा है बेसिकली।
इनफैक्ट कल 10% तक गिरा, उसके बाद रिकवरी आई और 4% नीचे बंद हुआ था। फाइनली आज कुछ एक्शन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। शुक्रिया विवेक। ऑफ कोर्स देखेंगे कि फाइनली आज मार्केट बंद होने के बाद वो कमेटी क्या डिसाइड करती है, पोजीशन लेके जानी है या नहीं। आ, अमित, क्या बन बन रहा है Shriram Finance में?
जी मैम, वन सेकेंड। थोड़ा सा मार्केट कुछ वैसे तो स्टॉक स्टेबल और मार्केट थोड़ा सा वीक है, तो अगर किसी ने पोजीशन बनानी है तो स्टॉप लॉस बड़ा टाइट रखें, लगभग टू थ्री सेवन फाइव के लेवल्स का, वन से वन वन हाफ परसेंट का स्टॉप लॉस बना के रखें for targets of twenty four fifty, but only if you are comfortable with the markets.